अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए ऋरूर करें अभड़ा तो थैंक्स पर जरूर के विडियो ऑ्यार भेजियो विए एंक्स पर जरूर को दो टेशी हैं कि अ एंग। हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है कर दो out दोस्तों जबकर आप आफिस में आएंगे तो एक फुर्षी पर वो चहा जिसे आप पिछले तीस बरसों से एक भाई एक मिठ और एक स्यायोगी की तरह जानते आए हैं वो चहा आपको दिखाई नहीं देगा वो मुश्कुराइट आपको नहीं मिलेगी क्योंके शुक्ला जी आज हमसे बिदाई नहीं हैं शुक्ला जी उन लोगों में से है जो आफिस को अपना परिवार और काम को भगवान समझ कर उसकी पूजा करते आए हैं महनिय सेट संपतला जी महनेजर साहब और दोस्तों मुझ में अगर मुस्कुरानी की ये बुरी अहदत ना होती तो आज आपका ये प्यार देखकर बिना किसी शर्म लिहास के आपके दर्मयान आपके सामें रोप पड़ता लेकिन मेरा हमेशा ये उसूल रहा है जितनी बड़ी मुसीबत हो जितना बड़ा गम उतनी गहरी मुस्कुराहत दोस्तों मेरी आफिस के जिन्दगी एकाउंट्स में गुज़ी है हिसाबों में प्लस माइनस सम टोटल लेकिन मेरी जिन्दगी के हिसाब में कौन सी रकम कहां से आई है वो आप नहीं मैं जानता हूँ आज आपको ये बताने में मुझे जरा सी भी शर्म मैसूस नहीं हो रही कि मेरी इस काम्यावी के खाते में सबसे बड़ा हिस्सा मेरी पत्नी सबोज नहीं है मेरी पत्नी का सबसे बड़ा गुण है सहजीता वो आज तक मेरी दूसरी पत्नी को भी सेती है चौके अजी मेरी दूसरी पत्नी याने मेरा काम जिसे कभी कभी घुसे में आकर ये सौतन कहती है और आज मैं अपनी इस बीवी को छोड़के जा रहा हूँ किस दिल से जा रहा हूँ मेरा ही दिल जानता है आपसे एक दोस्ताना मश्वरा है अपने काम को कभी भोज मत समझना है उससे प्यार करना सीखो उसकी उसकी पूजा करना सीखो अब मैं आपसे बिरा लेता हूँ अंजाने में उससे कोई घल्टी हो गई हो किसी को कुछ कह दिया हो किसी का दिल दुखाया हो तो अपना समझ कर मुझे माफ कर देना थांक यू थांक यू थांक यू फॉर एवरिधिंग इस्टेटी प्लीज इस्टेटी प्लीज अपना बस नहीं पिताजी मुझे अपने लिए फेक कॉपी चाहिए पिताजी मुझे भी एक चाहिए मेरे भाईया मांग रहे थे एक मैं भी मैं अपनी चीचर को दिखाऊंगी अरे भाई तुम तो खाऊ लड़ रहे हो हम लोग अभी हैं तुमारे पास हाँ सुनो जी सीमा बेटी यहां होते तो कितना अच्छा होता आज परिवार के सभी यहां मौजूद है लेकिन वो तुमारे प्रभू साहब भी तो नहीं है वो ज़रू साइकल रेस में हिस्सा लेने क्या होगा उसे वोल्ड चैंपियन जो बनना है तहां तुरवा गया है हाँ मा का लाडला है जो करे सो कम है पिता जी एकदम मावाली हो गया है आज कल किसी की भी नहीं सुनता वे चारा मेरी बहन की एक ही निशानी है मरते मरते हमारे सहारे छोड़ गई थी लेकिन पिता जी हम भी उसके भले के लिए ही तो कह रहे है देखो ना ना काम ना काच कम से कम वक्ते खाना ही खाले ठीक है आरे दोस्त बनाता हूँ उसे वाल्ड चैंपिया हो गया उस्ताद? आ बिल्कुल हो गया अगर कोई घोड़ा होता ना तो इन खुबसूरत हाथों को चूम लेगा अरे उस्ताद अपना साइकल भी घोड़े से कम नहीं है रेस में एंटर होगा ना सब लोग मिचे रह जाएगा वो तो ठीक है लेकिन अगर घोड़े की सवारी कोई गदहा करेगा तो कैसे जीतेगा अरे उस्ताद दोस्तों के आप उनको गाली देता है अब या दोस्त नहों होता तो मोटर मैकरी खो करकर ये तेरी साइकी दूस करता अरे इटलर मैं तो मजा कर रहा था बोलो टाइम कितना हुआ मलगा शबाश आप बेस्ट ओफ लाक अरे पिताजी आप तो कुछ खाए नहीं रहें थोड़े चावल लिए अरे ने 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 बहुँ चावल खाखाके तो ये हाल हुआ है भाबी मैं बदा हूँ आज पिताजी को खाना क्यों इच्छ राग रहा है क्यों क्योंकि मातर जी नहीं बनाया हमारे हाथों में इतना रसका हूँ ऐसे बात है अरे ने बहुँ कितना खा चुका हूँ मैं खाना बहुत ही अच्छा बत है पिताजी मैंने आपके मनपसंद रस गुल्ले भी बनाया है अच्छा ये रोटी कॉन मुह में थोचता है चल दिए से लिया हूँ मीठे के लिए पेट में जगा तो रखनी जाए न पिताजी अगर शादी की तिन रस्ते में हलवाई की दुकान आ जाती तो शायद आप लंगनमंड़ में भी न पहुच पाते न पहुच पाता तो तुम्हे इतनी अच्छी मा कहा से मिलती दरजी जब आपकी शादी हुथी जब हम कहा थे मेरे ये बदार तो मुश्किल है ये लीचे इत ने दे लूँगी रख गुल्ला देखे तुन्हे सुभाई तो खाय था अब दरजी को खाने दे चीची बहू बच्चों के मुह से छीन के खाना अच्छा नहीं पिताजी आप हाद दो लीजे मैंने पान लगा के रख रख रहा है अच्छा बहुत यहाँ मैंसे के खेर दभूगा पिताजी दो पैकेट गोल फ्लैक के लाकर मैंने आपके मेस पर रखती है यहाँ छुड़ इसको भी खाय ही लेता हूँ बस भी करेंगी यहाँ की खाया यह क्या कर रही इमाजी हमारे उतेवे आप छुटे बर्तन उठाएंगी यह नहीं चुपके से खाना खापे सो जाए वहूँ के मूह लगता है फिर उनसे सौ बाते सुनता है सुवा बच्चू के कान के इस्ताम कौन मामी मैं हूँ रभू आगया मामी पेट में चुए दोड रहे तेरे हाथ को क्या हो गया सब का दिमाग इतना गरम है कि मुझे जूट बोलना पड़ा कि मैंने खाना खा लिया मुझे बड़ी भूग लगी है जल्दी से कुछ खिला दे मामी बड़ी भूग लगी है तुम क्या करो मामा है सोजा सोजा तुम्हारा काम नहीं है पहले पेट भर ले बच्चू फिर खबर ले ताम तेरे चुब भी करो बेचारा सारा दिन का भूका प्यासा घर आया है लो इसने एक लफस बोला नहीं कि तुम्हे इसकी तरफ हो गई अभी अभी तुम्ही तो शिकायत कर रही थी इसकी वारे मैंने कब की शिकायत रभू तुने बता नहीं ये तेरे हाथ को क्या हो गया अरे कुछ नहीं हुआ मामी वह साला वह त्रिभून है ना उसने अपनी साइकल में साइकल से भीड़ा दी बस गिर गया जाशते पे ज्यादा चोट तो नहीं लगी न बिलकुल नहीं अच्छा सरोज तुझा इसके लिए खाना लें थैंक्यू मामा देख प्रभू तु ये साइकल रेस का चटकर छोड़ दे आज जरा सी चोट लगी है कल हाथ पाउंट उड़वाएगा देखो मामा तुम बड़ी दूर की सोचते हो इतना सोचना छोड़ो छोड़ो जाने जिन्गी क्या करेगी इस पाउंगल के साथ क्या क्या करेगी ले प्रभू खाना खाने डे प्रभू तू वखपर आकर खाना खालिया कर फिर तुझे कोई भी कुछ नहीं कहेगा मैंने तुझे हजार बार कहा है के मामी, ये दाल तुने बनाई नहीं, मुझे चकते ही पता लग गया अरे इन भावियों को फैशन जे फुरसत मिले तब बनाई न खाना और फिर बनाई भी कैसे, अभी तक किताब पढ़के बनादी खाना मामी, एक बात बताओ, ये सब तुम्हारे चर्णों की धूल के बराबर भी नहीं है अरी, क्या चबड चबड कर रहा है खाना आहिस पे चबा चबा कर खा, वरना पेट में दर्द उठ जाएगा और बगबग कम मैं बगबग कम करता हूँ, तुम सिग्रेट कम करो 24 सिग्रेट पी होगी न दिन में हाँ हाँ, तुम खाना खा हाँ हाँ, रात बर खासेंगे, और डॉक्टर को लाने मुझे जाना पड़ेगा अरे, ये फिर शुरू कर दिया हाँ देखो मामा, तुम मुझे शांती से खाने दो गया नहीं मैं कहीं और जगे खाता हूँ मामा अरे, ने, सुन अरे, मेरी बात को सुन तुमने खामा खा बोल दिया बेक्यारे को आराम से खाने दिया होता सरुज, मैं सोचा था तुम सोच नहीं रहे, सिगरेट फुक रहे हो लो भाई, लगता है किसी दिन कमवक्त ये सिगरेट छोड़ने ही पड़े सारी उम्र में पीछे पड़ी रही, फिर भी यादत नहीं छुटी अब क्या छोड़ोगे? हाँ, तुम कुछ कह रहे थे न? हाँ, वो बात तो में भुला दिया न? हाँ, सरज, घूमने चलोगी क्या कहा घूमनी? ये फिली रात गए? हाँ, नहीं भाई मैं कह रहा था, क्यों न हम दस बारा दिन के लिए किसी हिल स्टेशन पर चले? वापस आएंगे तब तक वो प्रोईटन फंड का पैसा भी मिल जाएंगे? चलना ही है, तो हरी द्वार चलते हैं लो कर लो बाद, मैं सेर की कह रहा था और तुम तीरोध यात्रा करवाने पर तुलीवे हो बात सुनो, तुम सठिया तो नहीं गए क्या मतलब? इतनी अच्छी बात, तुमने जिन्दगी नी पहले तो कभी नहीं की देखो सरूर, याज मत दिलाओ, वनना मुझे गुसा आजाएगा बूल भी, पहली बार जब मैंने प्रोग्राम बनाया था, तुमने गड़बड कर दी थी मैंने गड़बड कर दी थी? अब इसको गड़बड ही तो कहेंगे, और नहीं तो क्या कहेंगे मेरे पास सुबूत भी है सुबूत? आपके हाथ का लिखा हुआ सुबूत, यकिन नहीं हो रहा है मैं भी लाता है सुनी मुछी आपसे कुछ कहना है कुछ? शर्माती है मुझे पता कैसे चली है मैंने इसमें लिख दिया है आप पढ़ लीजे अच्छ मैं मा बनने वाली हूँ यह तुम्हारा पहला और आखरी प्रेम पत्र है जो तुम्हें मुझे लिखा ला तुम्हें अफसोस है इस बरत का? जरा भी नहीं बल्के खुशी है और फिर चिठी पत्र तो लोग लिखते हैं जो यह तूसरे से अलग रहते हैं सरोज भगवान के हम पर बड़ी कृपा रही है जिन्दगी के आखरी दिनों तक हम दोनों साथ रहे अब तो ऐसा कुछ प्रेम पत्र लिखने का इरादा नहीं है न? क्या मतलूब? भाई जब मैंने पहली बार बाहर जाने का प्रोग्राम बनाया तो तुम्हें यह प्रेम पत्र लिखकर नरेश को हादर कर दिया दूसरी बार हमारे नमेश जी तश्रीफ ले आए और फिर हमारी सबसे प्यारी गुडिया सीमा जी बदा दिया मैं लास्ट वाड़िंग रिता हूँ लास्ट वाड़िंग कोई लड़की इस होस्टल में नहीं आईगी उसे मैंने यहां देख लिया तै यहां आप कौण है मैं अजय की बॉआ हूँ यह बोइस होस्टल है यहां लड़कीं का अना मना है मैं लड़की थोड़े हूँ बुआ हूँ बुआ लड़की नहीं होती है क्या बुआ बुआ ही होती है बेटा मैं अंदर जाओं अंदर कहा अजय के कमरे में अजय के कमरे में लड़की नहीं नहीं जा सकती आप नहीं जा सकती अंदर आप लड़की है अरे मैं तो बुआ हूँ अच्छा रामो क्या सर अजय को बुलाओ और बोलाओ उसकी बुआ उससे मिलने आई है बहुत अच्छा सब आप बैचिए अब बताईए कैसी पढ़ाई चल रहे है मुन्ने की मुन्ना मुन्ना कहा चाल गिया वही मेरा मुन्ना अच्छा बच्पन में हम उसे मुन्ना कहते थे आपको बच्पन में क्या कहते थे मुझे? कालिया कल्लू बढ़ा प्यारा नाम है कल्लू वैसे अजय पढ़ाई तो अच्छी करता है और लड़का भी अच्छा है लेकिन एक लड़की है सीमा कौन सीमा? आफद मुसिबत शराबात है बूआ मैं आपकी बूआ थोड़े हूँ मैं तो मेरे मुन्ने की बूआ हूँ फिया सर लीजे वो आ गया इधर ने इधर ने इधर अच्छा तम्हारी बूआ मेरी बूआ मुन्ना कैसा मैं Munna? कैसा थarya? बहुत इन बाद मिला है, बूल गया Munna रही तन मुना रहेगा अरे मैं तेरी अफरीकावाली QR हूँ ओ Inkhour law Mara तो नेयर ते के बुख घै Inu क्यारी बुख तो ने बुख अबहसे, बहुत करा रिखा तो तरहां, यह सीमा कौन है? सीमा कौन है, सीमा कौन है? कौन सीमा को नि जानता है? गार बहुत पतलगा है यह अच्छी बात नहीं है वो तुमाही पढ़ाई में रुकावट डाल डाल ते है उसकी खवड लेनी चाहिए वेजिए चलो, चलो मेरे साथ आखाल, लेजाईए लेकिन से मैं आपकी परमेशन के मियाँ आखाए इसमेरे ओर्डर यहाँ, ओर्डर उनके साथ जाओ यह सर्थ थाइंक्यू कल्लू जित्ते रहो, जित्ते रहो चलो, चलो मुना, चलो अजाए यह सर्थ इदर आओ, इदर आओ कान इदर लाओ यह सर् तुम्हारी बुआ की आख में कुछ खराबी मौलिम होती है घड़ी घड़ी आख मारती है ओ यह सर् इस उमर में यह बिमरी अच्छी नहीं है जली डॉक्टर के पास जाओ और इलाज करबाओ यह सर् त्भ dévelop क्यों जी इसमें कौनी बड़ी बात है एक दिन मैं भी लड़की बनकर तुमारे होस्टल में आद धंगूँगा रेली? रेली? बूच अच्छे लगोगे उतर देखो, शरम नाम को नहीं बूडी गोडी, लाल लगाम मा की उमर की है लेकिन क्या उचलकूट कर रही है? अरे ओ जशमेश, मा होगी तेरी बापा चीव, हम आप से बात नहीं कर रहे हैं हम तो इम से बात कर रहे हैं बैठो अरे ये क्या करते हो? सिमा, सबसे पहले अपनी ड्रेस चेंज करो क्यो? अरे तुम्हे ये सब तमाशे अच्छा लगता है क्या? हाँ तुम्हे अच्छा नहीं लगता? ओ सीमा मैंने तु सुना था प्यार में सब कुछ अच्छा लगता है जी हाँ लेकिन ये जरूरी नहीं कि ये सब कुछ किया जाए ठीक है मैं चलती हूँ प्यार करने की आए आरे बब, आरे बब, तु प्यार करना लगाए हे, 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 मुझसे आखे मिला मैं बता दू हे, मुझसे आखे मिला मैं बता दू अरे तबर तबर दिल कैसे हाथों से चाए प्यार करने की आएर है ओ, क्यूं प्यार करना लगाए आरे तु झाए क्यूं प्यार करने की आएर क्या खे प्यार करने का मौसम ज़ाए दिल दिवाना मैं चलता ही चाहे प्यार दिल में उठरता ही चाहे आजर आजर बहों में गरी प्यार करे चोरी चोरी बहारों का मौसम बीतन ज़ाए रे आजा के रुट बहारों की तो आके चाहे और तबर तबर शर्माना तेरा न ज़ाए हर लहर पे लिखी ये कहानी है सुने तो हर तैली के दाजानी साथ अपना तो है चार दिन का है के प्यार की ऐसी तस्वीर है तू के प्यार की ऐसी तस्वीर है तू अर तबर तबर जो प्यार करना सिखाए अम्र तो प्यार करने की आए रहे अम्र तो प्यार करने की आए अरे रे बबर बाबा क्यों प्यार आए व्यार करने की व्यार करने की आए अरे जो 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 जल्दी उठो गाड़ी छूटने वाली है पटा जी आप लोग पहली बार बहार जा रहें बने दो चार दिन लगाईएगा हम लोगी फिकर मत कीजिए चलो बैट उठो चलो पैटे चलो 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 अच्छा मां जी जिदे पाँच जी पहुचनी डीलग्राम कर देना अच्छा पीटा अच्छा तुम्हा चले जीदे रहो बजी ठीक से अच्छा रखना अपने अरे बुद्धु तु यहां क्यों बैटा है गाड़ी चलने वाली है नीचे उदर हां तो उतरता हूं ना अब मामी सामान के पास नगे हां उतरते मां गिन लीजेगा और सामान पर पूरा ध्यान रखीगा आजकल चोड़ी होती है अच्छा अच्छा लेकिन तू उतरेगा के नहीं उतरता हूं उतरता हूं पैसे तो समाल के रखे है ना रख लिए पैसे हां रख लिए जो बड़े देते हैं और छोटे लेते हैं पैसे मैं तुझे समझ गया बदमाश ये लिए 30 रुपय है मेरे आने तक काफी है ना 30 है इसके जुरूर तो नहीं थे उतरता हूं उतरता हूं आपजी अची तरफ रहरा हूं अची तरफ रहरा हूं जंदी आ रखना हूं जंदी आ जाला माश तुम्हों को बग्या क्या सुनों मामी थीगे, हम आ जेके तो फिकर ना रहे हूं तरफ आप तो चल्दी आएंगे ने नहीने अच फाज Damn पंदी आएंगे ने स्कंपाइ친, सुनो भै यह गारी यहां कितनी दें रोको है कि खुता है सुनो, मैं जारागव 파ानी, लेखना हा करवाल माँ, माँ साथ, जी, वो, वो पानी ने लिगे है, गाड़ी चल पड़ी है, आपनी ने लिगे है, अभी चन घीचतेता हूं भाएशाब जूर्माना भरने का इरादा है, मैं सभी आप बाहर रह गया गया जो पहले बाहर के ट्रेन में सफर नहीं कर रहा हूं बहन जी बहुत क्णारी है, अब बहुत कर रहा रही चला का हो रहा गया थै मैं देखा था, तुम अभी भी मुझसे उतना ही प्यार करती हो या नहीं क्या मांगा तुमने भगवान से घीना मागे की भगवान ने सब कुछ दे दिया है घरबार पर उसकी दाया दृष्टी बने रहे पर और क्या मांगती अरे इतने दूर से इतना पैसा खर्श करके हम आया है कुछ नुकुछ तो मांग लेती गा वसको मेरे लिए कुछ मांग लेती तुम्हारे लिए? हहाँ इसमें हस नहीं की कोई बात नहीं नहीं, नहीं, वो बात नहीं मैं सोच रही थी वहला भगवान से भगवान के लिए कोई मांगता है क्या मैं भवान हूँ मेरे लिए तो हो अच्छा भवान ठीक है चड़ा दो पेड़ पे अच्छा अच्छा बहुत दर्द हो रहा है इस उम्र में सेर को निकलोगी यही तो होगा उस पर मेरे जोडों का दर्द है मैं पाउन दबादू छी पाप लगेगा याज तुम बहुत सारी चीज़ें खरीद लाई हूँ क्या-क्या है यही बहुं के लिए साड़ियां बेटों के लिए कपड़े निकी गुदू चंदू के लिए यह कपले मैंने तु सर्फ एक ही चीज़ खरी नी है यह देखो यह साड़ी तुम्हारे लिए कैसी लेगी? है तो बड़ी अच्छी लेकिन तुम अपने ले कुछ निलाए सरोज यह सब अपना ही तो है यह करक दो तो कर दिलार एयर emails कर दो कर दो आपने वो आफिस के पेपर्स वगएरा तो रख लिया ना हाँ मैठे रख लिया अभी तक मेरी आदश कमज़र नहीं हुए अई मतलब है हम मेंसे कोई एक के साथ चलता तो ठीक रहता हा ने ने टेक्सी अपने प्रभु को टेक्सी लाना बेजा है ना हाँ तो बस आ चुकी टेक्सी प्ताजी मैचा के लिए हो अप्रभु तो आ ही गया मामा, टेक्सी इस है स्कीम! पिता जी, चाता लोगी जाहिए, बाहर दू बहुत तेज है अरे भाबी जी, मामा के टेक्सी में चाता खोलके बैटेंगा नहीं बैटी, इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी पिता जी, लोटते पर टेक्सी पहिएगा आजकल पैसे लेके बस पर सफ़ा करना अच्छा नहीं है हाँ, अच्छा नहीं, मैं साथ चलू? नहीं, तो यहीं बैट, मैं साथ चलू, ला चले तुम्हारा क्या खैल है, पिताची को कितना रुपए मिलेगा? मेरे ख्याल में पचासदार तक तुम मिलना चाहिए तो समझो के मेरे मन के मुराद पुरी होगी क्या मतलब? क्यों, भूल गया? तुमने कहा था न, कि तुम मुझे एक फ्लैट खरीड दोगी? कहा तो था, मगर इन पैसो में रमेश का भी तो हिस्से रहे रमेश का हिस्सा? रमेश के पास तो अच्छा खासा काम है रहने को घर है तो पैसो का क्या करेगा? मुझे कश्मीर ले चलोगे न मैं तो रुपया लेकर कोई बिजनस शुरू करूँगा पलर की में क्या रख़ा है? एक बात बताओ तुम्हारे बड़े भईया बहुत हुश्या रहे वो जरूर पिताजी को कोई उल्टी पट्टी पढ़ा देंगे मैं भी दूद पिता बच्चा नहीं हूँ सेच क्या रहे हो? सुनो, पिताजी को आने तो मैं उन्हें समझा दूँगा एक बार मेरा बिजनस चल निकला फिर हम लोग हर साल कश्मे जया करेंगा सेच आजाओ बच्चो दादेजी दादेजी आजाए दादेजी आजाए दादेजी, अमारे लिए क्या लाए लाया हूँ बेते, सब के लिए लाया हूँ यह देखो चोकलेट तुम्हारे लिए यह तुम्हारे लिए तुम्हारे लिए भी है यह और बेते, यह तुम्हारे लिए कैरमबोड भी लाया हूँ अरे क्यों परेशान कर रहे हो दादेजी को देखते नहीं ठक कर रहे हैं जाओ जाके बाहर से लो क्यों? और बहु, ये तुम्हारे लिए साडी है और ये छोटी बहु, आप हम लोग का कितना ख्यार लगते हैं पिताजी, सब ओफिस के काम ठीक ठाक हो क्याला? नरेश, क्या बता हूँ? आज ओफिस वालों का प्यार देखकर आखे मलाई जब मैं वाँ पहुंचा, तो सारे काकजात तयार थे सिर्फ दस्तखत करने की देद थे आज वो रिष्टा भी तोड़ा आया पिताजी ठगए होंगे, उनके लिए चाय भाई तो ले आओ हाँ वह चाय पीने की बहुत इच्छा हो ना भी लाई यू समझो गंगा ना आया पिता जी, पैसे कितने मिले? कुल मिला के एक तालीस हजार और पांचो कुछ ऐसी रकम थे मैंने सोचा ये लक्षमी देवी बड़ी चंचल है आज यहां तो कल वहां फारण उनको उनके घर पहुँचा दो क्या मतलब? बस बेटी, यू समझो इजद गिरवी रखी थी, आज छुड़ा लाया हूँ अब मैं चैन की सांस ले सकता हूँ बेटाजी, आप क्या कह रहे हैं? कुछ समझ में नहीं आया देखो बेटे, मेरी जिनगी एक खुली किताब है मैंने आज तक जो भी चार पेसे कमाये हैं, इमानदारी के थे पूरे नहीं पढ़ते थे तुम्हारी पढ़ाई, रमेश के पढ़ाई, तुम दोनों की शादी, आय दिन का खर्चा पिठे, कर्ज लेना पढ़ता हूँ आज मैं सबसे पहले उस रकम से सारा घजा चुकाया हूँ मैंने कोई बुरा तो नहीं किया ठीक है, आप धर के बड़े हैं तुमने बहुत अच्छा किया कर्ज सबसे बड़ी लानत है सच मुझे, आज तुम गंगा नहाए बस, अब सीमा बैठी के हाथ पिले करने हैं तुम कैसी बातें करी हो सरूर? अरे, हमारे दो-दो जवान कमाव बेटे हैं तुम देख ले न, ये किस धूमधाम से अपनी बैंक की शादी करेंगे देखो वैं, हम से जो हो सका हमने कर दिया अब इस घर का सारा बोज, हमारे ये दोनों बेटे समा लेंगे क्या सोच रहे हैं? मैं ही सोच रही हूँ अजया कि तुमारे माता-पिता ने ना तो मुझे कभी देखा है और ना ही मेरे बारे में कुछ जानते है देखा तुन नहीं है, लेकिन जानते जरूर है वो कैसे? अपने हर खत्मे में तुमारे बारे में लिखता रहता हूँ वो मुझे पसन कर लेंगे तुम मेरे माता-पिता कुछ जानती नहीं गरीब जरूर है, बहुत बढ़ गल है उनका लेकिन चारी से पर एक बार सोच लो हमारे घर में रूखासु का खाना पड़ेगा सारा काम खर का खुद करना पड़ेगा और एक ही कमरे में सबके साथ रहना पड़ेगा यह मुझे पसंद नहीं क्या मतलब? एक ही कमरे में रहना मुझे बिल्कुल पसंदी तो फिर कहा रहने ये ख्वाब देख रही हो तुम्हारे दिल में अरे क्या मर्यल चक्टू की तरह धेरे धेरे चल रहे हो तेस नहीं चल सकते हो क्या अरे मुझ पे कौन सा भूस हमारा जो भागता पिरू तुम्हे मुटापा कम करने सो भागो पता नहीं बस्पन में तुम्हारी मा ने तुम्हे क्या करूँ इस चीज किलाई कभी भी तुम्हारे मुझ से मिठी बात नहीं निकली और तुम्हारे मुझ से फूल बरतते हैं अचला हटोगे मैं तुम्हारे मुझ नहीं लगते हूँ मत लगो च्छ अरे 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 लेकिन दाजी मा तुमा थोड़ी खेल ले थी अच्छा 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 तुमने क्रिकेट से तो आउट कर दिया जिनकीस आउट मत करना है वाँ शुक्ला वाँ नमस्ते बाभी जब आदी में टीम बनाई आपे में खेल रहा हो बड़े खुछ नतीम हो यार डॉक्टर तुम भी खेला करो सेहट के लिए बहुत अच्छा होता है बाल बच्चे तो है नहीं ले जे के मिया भी भी हम कबड़ी खेल सकते हैं सुन लिया भाया इनकी बाते ये तो बताओ तब ये पगरा कैसी है भगवान की दया है भावी अब तो रिटायर हो गया हूँ बस ये छोटा सा संसाल है भगवान का दिया हुआ सब कुछ है इससे बड़ा स्वर्ग और क्या होगा सच कह रही हो भावी मैं तो नर्क में जी रही हूँ क्यों भगवाई मैं तुम्हे कोई यमदूर दिखाई देता हूँ छोड़ो डॉक्तर चलो घर चलते हैं एक कपचाय हो जाए नहीं भगवाई अभी तो नहीं अभी चलते हैं अभी तो जरा इनको एक्सराइब करनी है अले धन्यों महराज उदर जाओ अच्छा भी अच्छा जी आओ बच्छो घर चलते हैं आओ पहलो चपपल दादेजी आपके चपपल क्या वाद है सब चुपचाब है कोई बोल नहीं रहा तो खाना क्यो नहीं ठादा आज़ी खाना नहीं खाटा जो आज़मी भी थाया रुषर triggers यह सब बहुत और जो खाना था थालिएं पड़ा चुपचाब खाले मैं नहीं खाटा जो गोँए-छ hacksु जो अज बहुत अज़ती वी भादल बच्चे को क्या कोई इस्तर मारते है प्रफू तुमको बीच में बोलने के लिए किसे का ठीक है मामी मामा के खाने में बहा ले इदध है चावल में बखू खाना पकाते वक्त ध्यान रखा करो यहां जो लेता हूँ मुझे तो आज भूट नहीं मामा तुमने कुछ कहा है क्या सब लोग तो ऐसे खाना खा रहे थे जैसे पोटल में खा रहे हो तो चुप रहे है अपना काम कर अपना काम दो हो गया हाउस फुल लेकिन मामा चुप तुम अपने बाल बच्चों को लेकर बंबई से ले जाओगे अरे भे इनके अपने हाथ में थोड़ी है ऑफिस से ट्रांसफर हुआ है सुदा मुझे बात करने दो रमेश ट्रांसफर की ख़बर सुनकर मुझे भी हराने हुई थी नहीं मैं इसके हक में था लेकिन उन्होंने मेरी तरकी इसी शर्थ पर की है कि मैं बंबई वाले ओफिस में काम करूँ पिता जी और मा भी तुम्हारे साथ जा रहे है ना नहीं रमेश वह एक छोड़ा सा प्लेट है और फिर नहीं जगा है हमारा गुजारा कैसे होगा हमें खुद मालूम नहीं लेकिन भाईया तुम हमारी हालत तो जानती हो ना पिता जी के रिटायर होते ही हम दोनों इस खर का खर्च चलाते है अब तुम भी चले जाओगे तो सारे खर का खर्चा कैसे चलेगा हम लोग है पिता जी है मा है और प्रभू भी है अरे वह हमारी कौन सी वहां मिल चल रही है और फिर बंबई का खर्चा तो यहां से दस गुना ज्यादा है आप लोगों का गुजारा तो कैसे भी हो जाएगा लेकिन हम लोग तो भूके मर जाएंगे तो हम क्या कर सकते हैं हम लोग भी तो मजबूर है भावी तुम समगने की कोशिश नहीं कर रही हो रमेश, लेट उस बी प्रैक्टिकल इस प्रॉब्रम को करें मुझे मालूम है एस समय तोम इस प्रोजिशन पे नहीए कि मा और पिताजी को अपने साथ रख सको और इस वक्त मैं भी इस पोजिशन में नहीं को दोनों को अपने साथ ले जा सको इसका एक ही तरीका है तुम पिताजी को अपने साथ कुछ दिन के लिए रख लो और मा को मैं ले जाता हूँ मैं चाहती हूँ इस दीवाली पर बहु को कंगन बनवा दूँ मुझे मेरा हार है ना उसे तुलबा कर बनवाऊंगी मेरी तो अब उमर नहीं रही बहुए पहनेंगी तो अच्छा लगेगा लेकिन आप नरेशन में से कहना नहीं वरना वो मना कर देंगे कहेंगे नहीं मा वो तुह रहा ...- पताजी वो नरेश भीया ने कुछ बात किय आपसे नहीं तो- कॉनसी बात? तो ...- रमेश तुम आहा बैठे हो? आहा. क्या बात है बैटे. रमेश तुम ने पताजी से बात मिए? नहीं, भीया. कुछ बताओ तो सही बात क्या है कहो तु बेटे पिताजी मैं तरक्के हो गई है अच्छा और बंबई मेरी ट्रांसफर हो गई है यह तो बड़ी खुशी की बात है लेकिन मुझे रहना भी वही होगा अरे यह तो और भी खुशी की बात है तेरा अपना घर होगा लेकिन तुम मुझे फुला के क्यों बैठो मैं बताती हूँ वो हमें छोड़ कर जाना नहीं चाहता अरे पगले बंबई कौन सा दूर है जब भी जी उदास हो जाए गाड़ी पकड़ कर चले आना वो तो चीख है मा लेकिन नरेश फिया चाहते हैं कि तुम भी उनके साथ जाओ मैं तबर जाओंगी और तेरे पिता जी यही रहेंगे पिता जी को यही रहना होगा मैं सिर्फ आपको ले जा सकता हूँ पिता जी आप तो जानते है मेरे तंसा बहुत कम है मैं सब कर खर्चा कैसे उठा सकूँगा हम नों तो सिर्फ खर्च बातने के लिए सब कर रहे है और वो भी कुछी दिनों के लिए है कुछी दिनों के लिए कुछी दिनों के लिए तो हम तो उनों को नहीं रख सकते है हम बोज हो गये हैं क्या हाँ पच्चीस साल तक हम दोनों ने साथ मिलकर, तुम लोगों को पाला पोसा, बड़ा किया और अब तुम सब मिलकर, हम दोनों को कुछ सालों के लिए साथ नहीं रखते हैं पिता जी आप घलत समझ रहे हैं आज कल की महंगाई देखते हैं हाँ, बेका हाँ मैं तो भूली गया था अब मैं कमाता नहीं हूँ ना हम दोनों का खर्च हमारे बेटों पर है सरोज, अब हम अपने बेटों के महताज हो गये हैं जलेश नरेश तुम लोग इस उमर में हम दोनों को अलग करोगे हाँ मेरे बिना इनको कितनी तकलीफ होगी इनका खाल को रखेगा हाँ, हमारे भी मजबूरिया अकर नहीं जहने दोस्तरोज, जहने अब इने कुछ भी कहने की ज़रूर नहीं यह पहले से ही फैसला कर चुके है इसमें इनका भी कुल कुसूर नहीं हमारा दुरबाग यह है कि हम दोनों अभी अभी तक जिंदा है और वह भी यह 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 दिन देखने के लिए ठीके बेटा, जो तुम्हें सही लगे वही करो अब तो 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 यह इस घर के वड़े हो थाँ संबाल करेखना उस बाई जो सुद्धा कितने लागा है? बाई प्रभू, सारा समान आगे ना ठीक सेगिन लेगा देखो तुम अपना खायल रखना सर्दी शुरू होने वाली है मैंने तुम्हारे सारे गरम कपड़े इस पेटी में रख दिये है ताके तुम्हे धूड़ना न पड़े तुम्हे भी तुछ जोड़ों का दर शुरू हो जाता है दवा हमेशा पास रखना तुम मेरी चिंता मत करो तुम्हे ही कुछ याद नहीं रहता और हाँ तुम्हारी याददाश के लिए मैंने इसमें साब लिख दिया है अगर भूल जाओ तुम्हे एक बार पड़ देना चित्थी लिखनाना भोलना तुम्हे शिकायक थे ना कि मैं खत नहीं लिखती अब मैं हाँ साफ़ते खत लिखा करोगी हाँ सरोश अब चित्थी कहीं तो साहना ले गया है माँ चलो ये रुरिया आले चंदू कहा है? चंदू? तुम्हे रादी कह पाउचू तुम्हे आले पाले तुम्हे रुट जय données वुल्य के बहुत वसा माँ चंदू खर. आले जडु भुम्हे अच्पर पार देजिए पिताजी कर ख्यालत ला है अच्छा कितने बड़िया फटगराफ लाई है अच्पूच यहाप लाई लाई है दून्यवा थाई थाई कर दो कर दो कर दो कर दो व कर दो कर दो कर दो. चॉट dość टी सही, न ली मॉञ गुब कीुगा, है पीजो मॉड बही। क्यों, क्या हुआ? मेरे माता, पिता, जो जिन्देगनी कभी पलवर के लिए लगने हुए, मेरे भायों ने उनका बटवार कर दिया. लेकिन जहां तक मैंने पढ़ा है, वहां तक तु लिखा है, कि वह बहुत होश है, छोटी बहु उनका बहुत ख्याल रखी है. मैं वह पढ़ रही हुए, जो इस ख़त में नहीं लिखा है. हाँ, जीमा, तुम ठीक कहती हो, क्या पथर का कलेजा होगा उनका? माबाब जो बच्चों के लिए करते हैं, अगर हम साथ जिन्म भी लेने ना, तो उनका करदा नहीं चुगा सकते है. और फिर इस उमर में तो ये आराम की, सेवा की एक दुसरी के साथ के जरूर थी. अजय, मेरे पिताजी मुसे बहुत प्यार करते है, उन्होंने अपना पेट काट-काटकर, मुझे आपढ़ने के लिए भेजा था. मैं तुम अधर समझता हूं सेवा. अजय, मैं, मैं सिम्तन के बाद पढ़ाई छोड़ दूगी, आब वो मेरा खच कैसे बदश करेंगे, ना जाने उपर क्या खुजरती होगी. भाभी, मामा को चाहे दी. देदी मा. दे. जब मामा कमाता था, तो अखबार सबसे पहले वो पढ़ता था. सबसे पहले चाहे वो पीता था. और अभी. प्रभू, तुझे कितनी बार कहा है, मेरे लिए जगड़ा मत किया कर. पर मामा. ये क्या दरीका है प्रभू? देखा, बिना चाहे पी ही वो अफिस चल गए. पिता जी को तो कहीं नहीं जाना है, मैं उनी के लिए चाहे बना रही थी. तो कौन सा ऐसान कर रही थी? अगर मामी यहां पे होती, तो तुमारे हाथ की चाहे मामा को कभी नहीं पीने देता. कितना खयार रखती थी मामी मामा का? है न मामा? पता नहीं यह फनी चाहे वाला कब.. अरे माजी, यह सबजी तो सब ऐसी पड़ी, अब क्या होगा? नीकी गुड्डू का नाश्ता तयार कर रही हूं, बहू. उनकी बहस नहीं कर जाएगी. माजी, मैं क्या करूँ, इनको भी फणी चराज ही मंगवाना था. बस बिना पुछे हुकम चला देते हैं, मैं क्या करूँ, मेरे दो हाथ तो है. बहू, तुम उधर का ध्यान दो, मैं सब कर लोंगी. देखा, भूल गई, नहीं बढ़ों के लिए दाल पिसनी थी. मैं सुबद चार बजी उड़कर फीज दी थी. Thank you, माजी. आज मेरी इज़त आपके हाथ है. पिछले हाथे जब मिसिस पन्या के हाथ काट का सेशन था, उन्होंने इतनी चीज़े बनाई थी के खा खा के मर गय था. अब बपन कहा, इतनी सब चीज़े बना सकते हैं, फिर भी दिखावे के लिए ना, चार-पांचीज़े तो बनानी ही पड़ेंगी. ममी, ममी, पापा बलते है शामान आ गया. ओफो, इस घर में तो एक मिनिट का चाय ने, एक अब चाय तो पिने दो. तुझा मैं आती हूँ. तब नाष्टा. अरे-अरे, समालके-समालके रहने दोबे कुछ तोर फोड़ दोगे, हम लोग कर लेंगे, जा तुम. कुछ चाय पानी के लिए साब? अरे, क्या का चाय पानी? चला, बगो यहांसे. एक तो इतनी देरी से आते हैं, उपर से चाय पानी है. अच्छा, मैं चलता हूँ, मुझे ओफिस ले देर हुरी है. जालिंग, आप तो हर बात भूल जाते हैं. याद नहीं, आज अपने हाँ कुछ महमाना आते हैं. आज आपकी किदी बादी है. शुकर है, आपको याद तो. अरे, ये पिताची की तस्वीर यहां किस ने रखी? माने रखी होगी. तो आप एक काम करो, प्लीज ही ले जाके मा के कमरे में रख तो. नहीं सुदा, इसे यही रहने दो. खाम खाम आपको दुख पहुचेगा. मैं रखने के लिए कहा मना करती हूँ? लेकिन डालिंग हर चीज के अपनी जगा होती है. अब आप ही देखो, देखो मैं ये फ्रेम कितना पुराना है, यह अच्छा लगीगा. यहां तो है न, आपकी मेरी तस्वीर अच्छी लगीगी. देखो, हाँ, यह रही आपकी तस्वीर और यहां पर मेरी तस्वीर. शादी से पहने में कितने खुबसूरत लगती थी. वो तो अब भी लगती हो? रहने दो, बच्छों के बाद तो मेरी फिगरी खराब हो गई है. ऐसा करो तुम, फिगर जोइन कर लो. फिगर देखके तो मैंने तुम से शादी की थी. चलो तवीजा काम करो. अच्छा मैं चलता, मुझे देर हो रही है. चलता. क्या पूटा बेटे, पिताजी की तस्वीर. माजी पता निक किसने इतनी लापरवाई से इतने कोने पर रगती थी. मेरा हाथ लगा और किर पड़ी. वहू? ऐसा भी क्या? हम भी घर का काम काज करते हैं. हमसे तो कभी घर की कोई चीज नहीं तूटी. ऐसा भी क्या गजब हो गया, माजी? कांची तो तूटा है, तस्वीर को तो कुछ नहीं हुआ, मैं नया फ्रेम लगवा दूगी. मा जिखो, खुल निकलाया. तुम रहंगे उठालेगे. अरे कुछ नहीं हुआ, बैटे. तुम तयार हो जाओ. तुम्हारे ओफिस का वाक्त हो चुका है. मा तुम ख़बरोंने, मैं नया फ्रेम लगवा दूगा. रहने दे, बैटे. नहीं. तस्वीर दीजी. रहने दो बहु. नया फ्रेम लगाने से तस्वीर नहीं तो नहीं हो जाएगी. फिर मुझे फ्रेम का क्या करना? तस्वीर तो है ना? पस पर लिए यही काफी है. यह लो बहु डेर रुपया. यह एक रुपया और यह आठान है. पिताजी, मैंने आपको तीस रुपय दिये थे. यह हिसाब तो सिर्श भीस रुपया है. जो कि? अरे हाँ, हाँ, बैटे. मैंने दो पैगेट सिग्रेट के खरीड लिये थे. तुम तो जानती हो, बैटी. यह खंबक्त ऐसी आदत है, चाहने पर भी नहीं चूड़ती है. पिताजी, आपको कुछ तो सोचना चाहिए, कि खाने वाले चार-चार और कमाने वाला एक, इस पर आप पैसा खाल को खर्च होता रहा, तो घर कैसे चलेगा? और सुनास, वही पेट की गरबर है, वही यह पेट की गरबर हुई, कि दस बिमारियां और साथ आ जाती है, और उपर से यह तिन तिन पैकर सिगरेट के? नहीं, डाक्टर, मुझे कुछ नहीं हुआ है, दरसल बात यह है कि मैं, क्या है? वो, मैं, अहां? शर्माओ नहीं भई, और भी डाक्टर होने के साथ साथ मैं तुमरा दोस्त भी हूँ. डाक्टर मुझे एक फोन करना है. तो इसमें पूझने की क्या बात है? लोकल कॉलना है, बॉम्बे कॉल करना है. बंबई, अच्छा-च्छा, भावी की याद आ रही है. बत्मन की आदब गई नहीं तुम्हारी. यार मेरे, तुम तो भावी के लिए ऐसे तरप रहे हो, जैसे अभी अभी ब्या के लाया है. इसमें खासने की कोई बात नहीं है, भावी. सिग्रेट कम करो, सिग्रेट कम करो. एक बात और है, डॉक्तर. वहां? वो जब बोलो? इस कॉल के लिए मेरे पास इस वक पैसे नहीं है. शुकला, तुमने मुझे समझ क्या रखा है? यह कोई सरकारी टेलीफोन बावन नहीं है, नहीं किसी बनिया के दुकान. तुम मेरे दोस्तों यार, इतन छोटी बात करने से पहले जरा सोच तो लिया होता. माफ करना, डॉक्तर. खरीबी में कपड़े का धामन तो क्या? दिल का दामन भी बहुत तंग हो जाता. मैं समझता मुझे. अए भाली मानत, सुनते हो. अरे सुनते हो कर नहीं? राम, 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 राम. क्यो गलाब थार थार चिला रहे हैं? बोलो क्या काम है? अरे बही ऐसे ही आवाद दे दी, तुमारी सूरत देखे, घंटा भर बीद चला था इसलिए. मालूम करने के लिए के तुम इधर ही हो ना? अरे इधर ही नहीं हूँ तो और कहां भाग गई थी? जब जमानी में नहीं भागी तो बुरापे में क्या रखा है? वो तो मैं जानता हूँ कुछ नहीं रखा, अगर चाय तो बना सकती हो, चुकला जी आया है. ए भगवान, एक कप चाय बनवाने के लिए इसना लंबर चवारा मायन सुनानी क्या जरूरत थी? छी, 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 कभी नहीं सुधर है के बुद्धी भरश्ट हुई है. मैं जानता हूँ तुम फोन करने के लिए बेताब हो रहे होगे. दो मिनिट की बात है, तुमारी भावी चाय बना के आती होगी जब तक गफचप माते है. आव बैठो. मिसिस पंडिया ने तो पता ना दिने की कसम खा रखी है. इनके हाथ के नीचे बैठके न मैंने अपने सप्तिया नाज कर लिया. तुन लो, शेशी. मैं तो खेल में अनाडी हूँ. कभी कभी तुज ओकेनी थेख देती हूँ. लगता है मिसिस पंडिया नाज भाईए. देख न, अब ये बरतन कोई ने उठाएगा. इस घर में काम करने वाला कोई है ही नहीं. जब तक दस बाद में चीखो, कोई सुनता ही नहीं. उठाएदेती हूँ. उठाएदेती हूँ. चलना रमा कितनी देख लगाती है? मुझे नहीं चलना है. मुझे नहीं चलना है. मुझेस पंडिया को चलना है. तोड़ो तोड़ो, सब बर्तन तोड़ो, एक मेरे सार पर भी फोड़ो पिचारी बुट्थी है यही तो चाहिए था कफ्थे बैठी थी एक पत्थे पे चलो किनो चुक्ती हो वही, तुमसे चार जोकर लिये बैठी थी ठोला है ताहिए जान मेरी, मेरा पती की तरह लाखो नहीं कमा था बिचारे दफतर में कलम गिसता है चलो किनो, मैं देखते हूँ फोन हलो, हाजी, जी, एक मिनिट गुट्टुनिकी, तुमारे दादेजी का फोन है, अंदर से बुलाओ चलो कोईन की में? कितने में? कितने में? प्राइस डील किसी है? मेरी डील चलो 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 बबाबा हलो सलोज हाँ, मैं, मैं बोल रही हूँ हाँ, अच्छी हूँ हाँ, में की गुट्टु भी अथ्य है सुनो बहु और नरेश तुम्हारा ख्याल तो रखते है न? बहुत खायल रखते हैं खाने पिने के सिवा और कुछ कावी नहीं दिन भाद चौकड़ी मारकर बैखे रहते हूँ और आप तो ठीक है न? बोजे क्या हो सकता है? एकदम मस्त राम की तरह जिंगी गुजा रहा हूँ मैं जूट तो नहीं बोल रही हो न मेरे दिल रखने के लिए तुम जानतियों मैं कभी जूट नहीं बोलता? खाओ मेरी कसम तुम औरतों की यही मुसिबत है बात बात पे कसम दिलाती हो खाओ मेरे सर की कसम बबब तुम्हारी कसम बस सरोज तुम वहाँ अकेली कैसे रहती होगी? कभी अलग नहीं होए न हम बोला पहली बार? सारे दिन एक जैसे नहीं रहते जी किसको दोश्टो के? थोड़ी दिन तुरे गरे हैं क्या हुआ? तुम्हारी तबियत ठीक है न? खास रही हो नहीं नहीं मुझे कुछ नहीं हुआ मैं ठीक हूँ सुनो ठंड शुरू हो गई है टंड से कोट निकाल कर पहन लेना और उत्मेरा मॉफलर भी पढ़ा है सुन रहे हो न? और देखो नंगे पार घर में कभी ने गुमना मुझे पैन कर रखना सुन रहे हो न? तुम्हें चिठी क्यों ने लिखी? तुम्हें तो मालूम है मुझे चिंता लगी रहती है सुनो सरोज मैं किसी तरह कल बॉंबे आ रहा हूँ क्या? क्या तुम्हें तुम्हें आ रहे हो? तुम्हें बेना जी नहीं लगता मेरा सुरूर आना सुरूर आना एक नजर देखते को मन करता है सुरूर रखते क्या? सुरूर रखते सुरूर रखते सुरूर सुधा यह अच्छे नहीं किया तुमने जाने अंजाने हंडे क्या कुछ कहगी सुधा हम नए फैशन के जरूर है मगर अपनी सास को नकरानी नहीं समझते सुरूर बहुआा सुरूर कि जर बहुआा सुरूर को अफने । सुरू ऑट अच़ु सुरूर देखते मगर सुरू नहीं सुरूर नहीं बेटे, देखो मैं बताती हूँ, ये बाच्छा, ये रानी, ये गुलाम, ये पापा, मामी, तुम. जमेश, जी, पिता जी, पेटे, कुछ, पैसों की जरुवत आप पड़ी है, पिता जी, आपको, पैसों की क्या जरुवत पड़ी, पेटे, सोच रहा था, मैं, बंबय हूँ, बच्चों की सुरत देखना, और, तुमारे माँ से भी मिलाँगा, आज ही तो आपने मा से फोन पर बात की है, और फिर, मा कोई पराए घर में थोड़ी रहती है, नरिश भी या के पास रहती है, फिर भी बेटे में, पेटा जी, इस महीने तो बिलकुल गुझाश नहीं, आप तो घर का खर्चा देखी रहे ह अगले महीने में मैं ज़रूर कर दूँगा, अच्छा हुआ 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 ह कर दो चलिए है क्रख्यार त हुआः मामा जी, ओ मामा जी, आरे पोले ठारे गामा जी मामा जी, ओ मामा जी, ओ मामा जी, ओ मामा जी, ओ दादा जी देखो हते हते कब दुख हो जाए चू, चू बुर नंचू, बुर नंचू, बुर नंचू बगिया में तो कोई है, मेरे घर में है कवा कल जो भीगी दिल्ली थे, आज बन गए रे हुआ ओ ममा जी, ओ दाटा जी, देखो शेर बनोगे हुआ होगा चू, बुर नंचू, बुर नंचू, बुर नंचू मामा जी, ओ ममा जी, बोले तारे का माजी अरे हस्तो हस्तो बर ना कर देंगे हम गा माजी जे लrok जो खो हसना तुम उसे तीखा है तुम को हसा के छोड़ेंगे तुम ना हसे जो मामा जी तो हम भी रोदेंगे ओ मामा जी देखो हो जाएगी अपनी खुशी बीछु भूरंचु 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 मामा जी ओ मामा जी बोले तारे गामा जी अरे अपने सब घम दे दो अरे हम से खुशिया ले लो मामा जी ओ दादा जी देखो हते हते सब्द को हो जाएगी चुशु भूरंचु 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 मामा जी ओ म म म जी ओ म जी, अरे गामा जी आप इंहाँ, उर्च बोले भाका इंहाँ! मामी प्रबुटू जीते रहो बेटे तेरे मामा नहीं आए अरे वो तो आई रहे थे लेकिन मैने तुझे बहुत दिन से देखा नहीं था बस इसलिए साइकल पकड़ियो चला है यह उगली को क्या हुआ ओ यह तरकाडी काट नहीं थी तेरा हाथ तो बुखार से तप रहा है प्रभू, तुझे आयद दो मिलिट नहीं हुए अपने मामा की तरह सवाल करना शुरू कर दिया पहले यह तो बता तेरे मामा की तवियत कैसी है बहुत मज़े में है अखबार पढ़ते हैं चाय पीते हैं अपनी ब्रेंड का सूटा लगाते हैं अरे गीता का पाड भी करते हैं लेकिन तेरी हालत देकर तो लग रहा है के लाडो रानी खूब सेवा कर रही है तो अधी प्रभू, तु ज़्यादा बगबग मत कर कहीं बहुनी सुन लिया तो अनर्थ हो जाएगा तो मैं क्या उनके इंबायक वालों का खाता हूँ जो उनसे डरूं तो चुब भी करेगा या नहीं चल अनर्थ चल वाँ, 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 वाँ नोकरों का कमरा खाली करके दे दिया आपको पुलार्ट साब घर पे है रभू, मैंने तुझे मना किया है मामी क्या तुम मुझे अंदा समझती है मुझे पागल समझती है मैं इतना पागल नहीं हूँ तिरी सूरत, तिरे कपड़े देखिए प्रभू तो अपने मामा से कुछ ना कहना क्यो, मैं मामा से सब कहूँगा सब कुछ कहूँगा दे प्रभू, तुझे मेरे सर की कसम, अगर तुने इस बारे में अपने मामा से कुछ भी कहा ठीक है, मैं कुछ नहीं कहूंगा जो देखा है, जो समझा है, कुछ नहीं कहूंगा लेकिन वो लाड साप के बच्चे को दो हाथ दिखा के जाऊंगा प्रभू, प्रभू सुन तो नरेश नरेश कौने कौने प्रभू, तुम कब आए खुब सेवा कर रहे हो अपनी मात, चार दिन में क्या हाल बना दिया, शर्ब नहीं आती तुम कौन हो जो बोलने वाले वाव वाव, बंबई आते ही खून सफेद हो गया आज मैं कौन होता हूँ, कल अपनी माँ को बेचाने से इंजा जाओगे आज जाओगे सारी जिन्दगी पर बोच बने रहे कभी एक पैसी कमाई की है हमारा ही खाते रहे अरे तुम मुझे क्या खिलाओगे अपने मामा मामी का खाता रहा हूँ वो कमाते रहे और खिलाते रहे तुम अपने माबाप को नहीं खिला सके मुझे खिलाओगे राम सिता की जोडी को अलग रहा मुझे खिलाओगे अब जुबान मत खोना नहीं तो थपड़ दुआ अरे देखता हूँ मेरे भी दो हाथ है जोरू के गुलाम रामु खाओं निकल जा यहाँ से , मैं कहते हो निकल जा यहाँ से खीर कभी जाँ से तो तो मैरे मेरे ऩंशे के गगे निकल जाके मुझे मुझे अआए पने बूच में मुझे ना आ हरे अपने मुझे को ना मामु मैं तुम्हारा बेटा है ना, मैं कोई नी, मैं तुम्हारा बेटा नहीं ना, तुम्हारा बेटा नहीं हम हसारे को आए थे, लोरा कर चले है हम देखो, हस्ते हस्ते, सब सुक हो गै छो, पुड़न छो पुड़न छो, पुड़न छो, पुड़न छो जब देखो, बगार बताये चले जाते हो, इधर मैं परिशा मेता हूँ दिन भर गुमना, आवारा गर्दी करो, ना किसी का डर, ना किसी का लिहास अच्छा बताओ, कहां गेते तुम अरे बक्ते क्यों नहीं हो, कहां गेते तुम बंबई गयाता बंबई गयाता तो बंबई गयाता हाँ, हाँ, हाँ चले में साथ हाँ, इधर हाँ बैट अपनी मामी से मिलाता बहौता नहीं मिला अरे फिर बोलता क्यों नहीं कैसे हैं तुम्हारे वामी कोई तक्लिफ तो नहीं हो उस्से अरी गते की तरह समर क्या हिला रहा एग बह। मामी को तुम्हारी हर वक्त चिंता लगी रहती है यह बोलने ही सकता था तू कैसे बोलता बोलने से कसम डूट जाती ना इसलिए लिके दिया है तुम तु समझते हैं मामा प्रभू देखो कल सुबे चंदू की फीज भनी है याज से मुझसे ले लेना बना जुर्माना बना पड़ेगा समझे भूलना नहीं अच्छा भावे जुर्माना बना पड़ेगा जा के स्कूल में फीज भर दो फीज क्रुम प्रभूे ले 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 लेगा क्रुम झाल क्रुम तुम कर दो कर दो अच्छा लग क्यों भाई अपनी पत्मी से मिलने के लिए किसी की इजासत लेनी पड़ती है क्या वाँ अरे ठाट है तुमारे अब तो तुम शहर की हो गई हो बस हमें गाओं के रहे का है हमारे सुपूत और बड़ी वो का है बाजार गये हैं आते ही होंगे और अपने गुड़ू और मिकी दिखाए नहीं दे रहे वो बाहर खिल रहे हैं अच्छा सब बाहर गूमने चले गया है और तुम यहां अकेली काम करें सुनो तुम सफद में खग गये होगी आओ मैं तुम्हार लिए चाय बनाती हूँ आओ कहाँ अले भाई इतना बड़िया कमरा है और तुम मुझे रसुई कर में ले जा रही है और सुनो इतने पैसे खर्च करके मैं यहां चाय पीने नहीं तुम से मिलने आया हूँ तुम से बाते करने आया हूँ हाँ मैं भी तो यही चाहती हूँ कि तुम थोड़ी दिन मेरे पास बैठो आओ आओ तो सही चल कैसे हो तुम अच्छा हूँ रभू बता रहा था तुम कैसे हूँ अच्छी हूँ पेहिनो दिवसाहा गटा सच मुछ अब हमारे वो दिल में ही रहे एक बात मेरी समझ भी नहीं आ रही सबूझ अपने बच्चों पर विश्वास करके हमने कोई गलती तो नहीं की कुछ फाइदा है यही समझ लो अपनी किसमत में सुख नहीं लिखा था चाहो तो समय का फिर समझ लो हम अपनी जिन्दी जी चुके हैं लेकिन सरूज मुझे इस बात का घम नहीं है कि मुझे वक्त पे चाह नहीं मिलती लोटी अच्छी नहीं सिग्रेट के टुकरे करकर के पीने परते हैं मैं सारे घम बरदाश का सुनता हूं सारी तकलीफ हैं सह सकता हूं लेकिन तुम से अलग होकर मैं नहीं रह सकता हूं ऐसी बाते करके तुम तुम मुझे भी रुलाओके चुछ चुड़ो चलो जरूर चलो बाहर घमने चले पुराने दिनों की तरह और मैंने हर दौर में जो तुम्हें सारी खरीद के दी थे नहीं हाँ अच्छा अच्छा तुम त्यार हो जाओ मैं देवादा खुरता हूं एक्स्पिर्मी नरीस साब गर में है जी नहीं वो तो बाहर गया है लेकिन आप आये अंदर आये बस अभी आता ही होगा वो मैं जी कुछ काम था उससे बस उनका शुक्री अदा करने आया था उन्होंने हमारा बहुत बड़ा काम निप्टा दिया अच्छा यह सुनकर तो बड़े खुशी हुई दरसल हाद बापको अपनी आवलाद की धारी सुनकर खुशी होती है आप उनके पिता है आप चायवाई पेंगे जी नहीं मैं जरा जल्दे में हूँ बसी लिफाबों ने दे रही जिए जरा असमाल के रखिएगा दस हजार रुपे हैं दस हजार रुपे किस बात के आप से छुपाने से क्या फायदा आप उनके पिता हैं समझ लीगी ये मावजा है जो उनना मारे लिए किया मावजा? साफ साफ क्यों नहीं किताब रिश्वत दे रहे हैं और आपका बेटा रिश्वत ले रहा है क्या आप बक्ते है आप वो मेरा बेटा है इमानदारी हमारे खानदान हमारे पुरोजों की घुटी में पली है जिनाब मैंने तीस साल नौकरी की है हजारों लाखों इन हातों से गिले है किसी माई किलाग की हिम्मत नहीं हुई मुझे रिश्वत देने की जुना टक करे उठा के ले जाए इस पास की कमाई को और हमें अभी पुलीस में ख़वर दिलता थैंक्यो नरी साब आपने घर बला कर बहुत रश्वती अगर आप थोड़ी दिर और आते तो ये साब मुझे जल बिजवा देते थैंक्यो पिताजी आपको क्या जूरत है मेरे ओफिस की काम में दखल देने की आपको मालू है नहीं घर कैसे चला रहा हूँ कि इमानदारी से रोटी मिल सकती है भकान खरीदा जा सकता है बच्चों की फीज, कपड़े, लटे ये घर गरस्ती चलाने के जिम्मा मुझ पर है आप पर ने ये मेरा मेटा बोल रहा है पिता जी, भूल जाई ही वो दिन कि अब शराफ़त इमानदारी ने चलनी के बदले मेडल मिला करते थी आजकल भूक और बंदामी मिलती है जिंदगी भर की महनत और इमानदारी के बाद आपको क्या मिला मैं बताओं बेटे क्या मिला मन की शांती नहीं इज़त मिली, मैं सर उंचा करके चल सकता हूँ जो आज की तुम्हारी इस नई पीड़ी के नसीब मिली ठीक है, यह आपको ख्याल होगा अगर आपको इस घर में रहना है तो आइंदा से मेरे काम में दखल मत दीजिए तुम्हे लबजों में तुम मुझे अपने घर से निकाल रहे हो बेखा ठीक है, मैं खुद यहां रहना नहीं चाता जिस घर में मान मर्यादा नहों जिस घर में पाप की कमाया आने लगे उस घर का पानी पिना भी मिल्म तुम्हे जरूर मालम होगा पिताजी कहा रहे है वो तो मालम है, बंबय गए बंबय गए? लेकिन उनके पास पैसे कहां से आए मैंने दिये? तुमने दिये? कहें से चोरी किया है? लो, चोरी करने की जरूदी क्या है? भावी ने चंदर के फीस के पैसे दिये थे प्रभू, प्रभू, ये तुन्हे अच्छा नहीं किया, बहुत बुरा किया तुन्हे बहुत बुरा किया? और ये दोनों भाई तुम मामा मामी के साथ जो भरताव कर रहे हो अच्छा कर रहे कल इनके अपने बैटे इनके साथ ऐसा बरताव करेंगे तो पना चलेगा अब इस वाट दिला जता हूँ, अब इस वाट दिला जता हूँ, सुन, कहा जा रहा है, हे, अरे, शुकला, क्यों, आज फिर भावी की याद आ रही है, क्या, देख रही है, फोन करने से तो अच्छा है, एक बार मिलिया, आखर बंबाई हाई कि, ने, ने, डॉक्टर, वो बा सला लेने, सला, बोलो, बोलो, डॉक्टर, मैं सोचता हूँ, कोई काम ढूंड़ो, कोई छूटी मोटी नौक्री, अरे, चारी उमर काम किया है, बच्छों को पढ़ाया, लिखाया, अब वो अपने खाते कमाते हैं, तुम अब बगवान का भदन करो, अगर आज मेरी आउला इन पंचियों को देखो, कितनी लगन से अपना खांसला बनाते हैं, फिर बच्चे होते हैं, माबाब एक एक दाना चुन-चुन के लाते हैं, और अपने बच्चों को खिलाते हैं, और फिर बच्चे बड़े हो जाते हैं, और एक दिन भुर्ष से उड़ जाते हैं, अपना यह तो कुद्रत कान लिखा कानून है, डॉक्तर फिर कहते हो, भाई मैं तुम्हे क्या बताऊं, डॉक्टर मुझे नौकरी की सक्सरूत है बताने की जरूरत नहीं, मैं सब समझ रहा हूँ फिर तुम अपने आपको देखो काम करते हो, किसी के मौताश तो नहीं हो न और फिर आज भी तुम्हारी पत्नी तुम्हारे साथे रहती है मैं समझता हूँ डॉक्टर जवानी में पत्नी की इतनी जरूरत नहीं होती जितनी बुड़ा भेन होती है अजी सुनते हो कब से इंतिजार कर रही हूँ खाना तो खालो दिनके तीन बज गए है तीन बार गरम कर चुकी हूँ हे भगवान ऐसी ग्रस्टी किसी के पल लेना पड़ है तुम्हारा बस चलाई तो मेरी खात्रसो इस गर में डाल दो अरे दो रोड़ी स्यंग कौनसा असान कर देती यो चह dew आस्मान सब पही चड़ा रहा आस्मान सब पह चाला है तुमको खाना हो तो खा लो क्या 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 तुम जानते हो ना कि तुम्हे खिला ये बिला मैं नहीं खा सकती हूँ इसलिए मुझे सद्धौस जमा रहे हो, क्यों, तुम्हे अपने पेच की परवाँ नहीं, तो कर्शुकं मेरा तो ख्याल करो, और ये मैं ही हूँ, जो तुम्हाँ साथ निबाय किये चली जा रही हूँ आगे देखती हो ना पीछे, जब चाहे टोपी उतार के रख देती हो, इतना भी श्याल निए एक शरीफ आदमी सामने बैठा है, दंदर आते हो चली आते हो, जा नहीं खाता हूँ अरे नहीं खाते तो मत खाव मेरी बला से, नहीं खाते आज तुम्हारी जिन्दगी से मुझे जलन हो रही है, मेरी धरम पतनी के कारण जलन हो रही है, मैं तो परिशान हो गया मुझसे कुछ भी हो दॉक्टर, तुम हो बड़े खुशनसीब आदमी अरे भाई, जैसी भी है, तुम्हारे साथ तो है अरे तुम फिर आदम की, अरे खाना नहीं, खाया तो नास्ता तो कर लो, खाली पेठ हवा भर जाएगी, लो, पकड़ो भी भाईया, तुम भी खाओ, नहीं शुक्रिया भावी, मैं खाना खा के आया हो अच्छा, तो यह लो मिठा, मैं जानती हूँ, तुम्हें मिठा बहुत पसंदे वा, किस शुब घड़ी में पहुची हैं, बंबे, ट्रेन बन, टैक्सी बन, बस बन, बंबे बन, कम से कम अपने भाई को दो लिख दिया होता, वो उमें स्टेशन आजाते लेने, और यह मुस्रीवत मुझे नहीं उठानी पड़ती मैंने इसनी नहीं लिखा कि मैं अपने भाईया को सा प्राइस देना चाहती थी, और हमारी तो जान किया पड़ी न, अब इससे घबरा गए मिस्टर, जब ग्रेश्टी का बोज उठाना पड़ेगा तब पता चलेगा अरे तुम्ही कमरमट काई कहा जा रही हो, कुछ करो न कितने अच्छी हो तुम, इतना बोज उठाने के बाद भी तुम्हारी नज़र मेरी कमर पे है Thank you very much You are most welcome अरे माजी, आप बरतन दो रही हैं, लाई यह मैं दो देती हूं रजी दो बहुत आप भटिए न, मुझे कहोता मैं कर लेती आप जी यह मैं करती हूं माजी, बताए, कल रात को मुझे बहुत दांट रहे थे कह रहे थे किसी माई है, अगर वो इस तरह दिखीगी तो क्या सुचीगी ठीक ही तो कह रहे थे ठीकिन माजी, मैं जबान की कड़वी ज़रूर हूं ठीकिन दिर से बहुत अच्छी है होता है न माजी, अगर दो बरतन होना तो वापस से ज़रूर तक राते हैं आप अभी तरह खड़ी हैं, जाए आप अनाम कीजे चाहिए न माजी, मैं कर लूँगी, आपको फिकर करने की ज़रूरत नहीं घब रहे यह मत महराज अपना पूरा इंफुलेंस लगाकर अच्छे नमबरों से आपको पास कराऊंगी अरही मेरे बास, वो तो आपके माता भी तो मुझे देखती ही पसंद कर लेंगे अच्छा जी, इतना यकीन है खुद पर, तो इस बात पर हो जाएक थीजी थीजी, फोन पर ऐसी बात नहीं करते हैं, अच्छा मैं रखती हूँ, ओके बाई बताओ तो, हमें भी तो कुछ पता चले, क्या नाम है उसका मुझे नहीं मालूप अरे वा, अभी तो बड़े हंस के बाते कर रही थी बेटी, उसे कभी घर पर बुलाओ, हम भी तो देखें मा, बोल बेटी मा, कल अजय ने अपने घर पर मुझे बुलाया है, मैं जाओ अच्छा, तो, तो उसका नाम अजय है, हाँ ओ मा, मेरी बेटी वा, वा, क्या मा बेटी का प्यार हो रहा है सुदा, एक कप गरम गरम चाय बिलाना हाँ मा, कल घर में एक पार्टी है, मैंने अपने बॉस को और ओफिस को कुछ लोगों उस चाय पे बिलाया और मैंने उन्हे कह दिया है कि मेरी मा के हाथ के बनी हुई चीज़े खाएंगे तो उम्लिया चाथते रह जाएंगे बाया, मैं भी अपनी पसंद की दोचा चीज़े बनाऊंगी आप कुछ लेंगे आप कुछ लेंगे अप अप परमा साब नही है आदे हुए तुम्हे कुछ चाहिए मा तुम मेरी किंता मत करो बेकी महमानों का खाल रखो जा लीजे ना एक पूलीजे हलो मा साब हलो मन्जीत बाभू अलो बई सुदा देखो कौन आया सर आने में ती देर होगी देर ट्राफिक ज़रा रास्ते में जादा और एक नहीं देखो कैसे बाद कर रहे यह मेरी पत्नी सुदा है और यह हमाई बॉसर वर्मा साब नमस्ते और यह उनके बेटे मंजीत बाभू नमस्ते अभी तुमें नहीं रोक रहे खुगी या अरे इनका अपना घर है आये ना आये वर्मा साब आये सीमा यह वर्मा साब यह उनके बेटे मंजीत यह मेरी भैन सीमा अभी भी नेनिटाल से बीया का एक्जाम देकर आये सबसे बड़ी खुबी यह है कि गाती बहुत अच्छा अच्छा वाँ आये वर्मा साब हलो हलो अच्छा सुनिए आपके बाई साब कह रहे थे आप अच्छा गाती है तो हमें इस सुनाद दी जिए अगर कोई आपके कहीं कि मैं बहुत अच्छा रूती हूं तो क्या आप मेरा रोना से ना पसंद करेंगी बाभी जी देखे न हमने तो इंसे बहुत रिक्मस्ती है हमारी बात तो नहीं मारती है क्या हुआ जर आपी कहिए ना गानावाना सुना दे आपी में रोना का जाएगी जरूर थैंक यू वो बर्मस्तर ना सीमा जब बन्जीत बाभी इतनी जीद करें तो गादो ना नहीं बाभी कुछ खास्वात हो रही है लगता सीमा के भाभी ने उसे गाने के लिए मना लिया हाँ मैं ना बॉनू ना बॉनू ना बॉनू रे मैं ना बुरू ना बुरू ना बुरू रे बुल मीरा बजु पनकी वोही पीत है बजु पनकी मैं ना बुरू ना बुरू ना बुरू रे बुरू आ बुरू रे शर्म से भारे अख्या हमारे करती बस ये बाते तुभारे लाख जगन दोई मेरो निम्सक्ति सू कोई जादू हमने है चलाए मैं ना बुरू ना बनू ना बंदे मैं ता जोलू रे रनू जोलू दे मैं अजा तुभा सुनी की दोलू फे बंदे शोलू ता बंदे की बंदे की बंदे की बंदे जीवन सारा, यूही गुसारा मोरे मेरीया, भूंदे की नारा संग संग पवन के पंची बन के पर अनीका अनी की बना कंश कतीL आनीका अनीका झारा मैना बूरना बनानोंघ बै मेठना बना आरे दोंदे नरेश, भई तुम्हारी बेहन दो हमें भारी थांक्यू सर, थांक्यू मंजीत को तुम जानते हो, ना समझ है, थोड़ा गएर जिम्मेदार है अगर कल उस पे जिम्मेदारी डाल दी जाये, तो सुधर भी सकता है वर्मासाब मैं समझाने मेरा मतलब है, अगर उसकी शादी सीमा जैसी पढ़े लिख की और समझदार लगी के साथ हो जाये तो उसके जिम्दी सुधर सकती है इसमें मुझे कोई जल्दी नहीं है, सोच समझ के जवाब देना मैं तो कहती हूँ के इस रिष्टर से वर्मास के घर आना जाना रहेगा इतना बड़ा कारोबार है उनका और सीमा से शादी के बाद, वो लोग तुम्हें अपना मैनेजर बना लेंगे सुधा मंजीत अच्छा आदमी नहीं है, आफिस में लोग उसके बार में क्या-क्या बगते हैं और फिर मैंने अपनी आखों से उस लड़की उसे फ्लर्ट करते देखा चान मेरी ऐसा हर आप को छुपा देता है और फिर कौनसा ऐसा मर्थ है, जो शादी से पहले यहा मामूने ही मारता लेकिन सुधा, हमें सीमा की रहे लेनी चाहिए अगर आप इसी तरह सोचते रहना तो बन चुका आपका कैरियर लड़का इतने बड़े घरका है, पढ़ा लिखा है और फिर सुसाइटी में इज़त है उनकी सीमा तुम्हारी चोटी बहन है, अगर तुम समझाओगे ना, तो मान जाएगी कोशिश तो करके देखो जाला जी, यह सावाल मुझे नहीं आता निकाल दो न अरे बेटा, चश्मे के बगएर तो मुझे तू भी नजर नहीं आता एक काम कर, वो मेरी कोट की जेव है न, उसमें मेरा चश्मे लिया जा क्या हुआ अरे जारा जी, आपका चश्मा तूट गया हाँ? चश्मा तूट गया अरे इस बहुत ही बुड़ा हुआ पीटा तेरी मा तो मुझे कच्छा ही खा जाएगी अरे इस चश्मे के बगएर तू मुझे अंदा ही समझो बेटा गब रही ही नहीं दादाजी मैं ममी से कहगा आपको न्या चश्मा बनवा दूँगा मामी मामी अरे नहीं बेटा ममी को बचानी की जरूँगा क्या है चंदन ममी डादाजी के चश्मा तूड़ गया पीताजी आपने चश्मा तोड़ा ला थोड़ा नहीं ब्रभू तूड़ा ऐससे भी क्या लापर वही डादाजी को की अर्टियो चश्मा तो मुझे जूड़ा है अपनी ममी के साथ इस तरह बात नहीं करते है बच्चा है वह कोट की जेव से ये चश्मा निकाल राथा आपने इसे चुने क्यों दिया चश्मा कोई बच्चों का खिलोने तो नहीं इसे कुसूर तो मेरा ही है लेकिन कुसमत से ये फ्रेम बच गया है कार्श तो पंद्रा दिस रुपया में लग जाएगा बिस रुपया आपको कुछ नजर ही नहीं आते आप तो ऐसे बोल रहे हैं जैसे पैसे पेपर ऊपते हैं आप कुछ दिन बिना चश्मे के गुजारा कीजिए जब पैसे होंगे तो नया बनवा देंगे हाथ पे हाथ धरे बैटे रहते हैं और रोज रोज कोई नया खर्चा बैराजी मेरे पास इसमें दो रुपय चर्श रिस पज़ा जमा है यह आप रख लो जब नुझे तुफीन का पैसा मिलेगा मैं आपको लाकरत देंगा और जब 20 रुपा जमाँ जाए तो साथ बादा जाकर आपका चश्मा लियाएंगे और मम्मी को तो पता ही नहीं चलेगा तो इसे सबहु कि रहे यह तो तेरी पूजी है रहे अपने बुडे दाना पे इतनी दौलत मत उठायकर मेरा क्या है अगले मैने दूसरा चश्मा आगएगा दाना जी आप रो रहे हैं न नहीं मैं कहा रो रहा हूँ अच्छा मा तो मैं चलती हूँ जा बेटी वो भी तेरी रात देख रहे होंगे रहे हूँ नमस्ते वातजी जीते रहो भैजे पूणा जा रही जा है अपने पिता जी के पास वाँ क्या इताफार की बात है अज पुना predator में रेसे से मैं भी वही जा रहा था तो नो भी तुमियानी के सादा चली के क्या बात है गाली तो यू भी जाई रही है हाँ सिमा चली जाओ ना क्यों मा जी कोई हर्च है हाँ बेटी चली जाओ अराम से पहुच जाओगी अच्या मा जाथियो अच्या मा जात्यों अच्या मा जात्यो अच्या में लेने तो अप्रिया आईये मा मैं सिमा को बाहर छोड़ा आती नमसा माताजी अच्या मा जाओगी जाओगी तो अगर आप मिलना चाहे तो मिलने की बज़े तो आपके नरश भाई सावी बता सकते हैं वो आपकी और मेरी शादी तेकादा चाहते हैं देखिए नरश भाईया ने अपनी शादी अपनी मर्जी से की है मेरी शादी होगी मेरी मर्जी से समझे बाई बाई अरे सीमा वीटिया पीता जी कैसी हो तू? अच्छी हूँ कम आई? अभी आई अच्छा अच्छा बंबे में तू अपनी मासत मिली होगी कैसी है? आपके लिए चिख्षी दिया अच्छा यह तुम्हारी मा की दूसरी चिख्षी है जो जिन्दगी में उसने मैं लिख्षी है आपके चिश्मा की तर है? हाँ पछीया यह तुम्हारी मा की चिख्षी है ना बाद में आराम सपण हाँ सीमा आई भाभी जा वीटिया जा मेरे को मिलने कोन आएगा चल सीमह तुम यहां अपने प्रभ भाईया से मिल आया हूं लेकन यहां इस गालिज में अपनी बड़े भाहिया के शांदार ओपिसमें जाकर इतनी कुष्य नहीं होती पड़ी बाते बनाने लग गया है शादी हो जाएगी तो नानीमा बन जाएगी है चला बैट पता क्या हाल है सब मज़े में हैं बेटे कमाते हैं बहुए पकाती है बैटके खाते हैं और अब तुम्हारे हालत भी देख रहे हूं अरे मेरे हालत को क्या हुआ इससे पहले तो बेकार था अब तो कार वाला हो गया हूं देख कितनी कार है मेरे पास एक दो तीन चार वाया तुम लाग चुपा हूं लेकिन तुम ही मेरी तारा उनके लिए अंदर ये अंदर जलते रहते हो रूते रहते हो इस उमर में अलग कर दिया दोनों को ऐसे बेटों से तो दुश्मन अच्छी जो मारते हैं तो जान से मार डालते हैं यू कुट-कुट कर दे एक एक चीज के लिए तरपारते नहीं और बिइयो तो किसी काम का नहीं पड़ा लिखा होता है तो अशांद में किसी काम हास आथी तो कुछ न ही कर सकते बैया लेकिन युक करने की भावना तो हैह जरूनी क्या करता है और बैया में वीटिव तो तुम्हारे साथ हूं सीमा, तुम इन बातों में मत पढ़ो, तुम अपने पढ़ाहे लिखाई करो तुम लड़की हो, तुम करी क्या सकती हो अच्छे है मैं लड़की हूँ भाया, लड़का होती, तो अपने भायों की तरह उनकिस इनके बरबत करती थी तो वया, मैं, मैं वादा करती हूँ, मुझसे, मुझसे छो कुछ भी बन पड़ा, मैं उनके लिए करूगी, अपनी, अपनी जान देकर भी मैं, मैं उनके लिए कौन, सीमा, आव बेटे, आव, आप अभी थक सोय नहीं मुझे, मुझे, मुझे आपसे कुछ कहना है, ठीक है, मुझे भी तो तुम से कुछ कहना है, पूछना है, आज दिन में तो वक्त ही नहीं मिला, आपने, आपने, पहले ये बता, तेरी पड़ाई लिखाए कैसी चल रही है, तो आँ खुछ है मैं सरसच बुल भीताजी, और नहीं तो अपने पिता से जूद बुले ही, मैं वहाँ बहुत खुछ थी, लेकिन, लेकिन मैं यहाँ खुछ नहीं हूँ, क्यों बेटी, आप दोनों के लिए पिताजी, इसमार आपको देखकर ऐसा लगा, जैसे आप बहुत बुले होगे, प पिताजी तो अभी बहुत खुछ हूँ, और पिर बुटा तरो में बुटा नहीं, तो क्या जवाल देखना, अप जू हासे में अपना दर्भ छुपार है, उसे मैं समझती हूँ, पिताजी, मां भी आपकी तरह हसती है, क्या मतलब? पिताची, किसी तरह आप मसे में हैं, छि किसी तरह मा भी खुश है सर, हमारी बात चाने तो, बुरे बेकार आद्मियों के बारे में क्या बात करना है अभी तो हमें तुम्हारे बारे में सोचना है, तुम्हारा ब्याह करना है मेरा ब्याह? क्यों? क्यों, अरे पगली, तुम्हारा ब्याह होगा, तुम अपना घर बसाओगी, ग्रहस्ती संभालोगी, यही तो धर्म है ने दी ठीकी तो है, आप लोग की तरह मैं भी शादी करूँगी, मेरे भी बाल बच्चे होंगे और हम जब आपकी तरह बुड़े हो जाएंगे, हमारे बच्चे हमें अलग कर देगे, जैसे मेरे भाईयों ने आप दोनों का अलग कर दिया है, यही तो धर्म है, है न अभी तजी, क्या पागलों जैसी बाते करें यहीं मैं सब कुछ समझती हूँ, मैं बच्ची नहीं हूँ, हम लोगों के लिए आप दोनों ने क्या क्ष्ट उठा है, और उसके मदले में आपके दोनों बेटे आपके साथ क्या सुलुक कर रहे है, मा, मा वहा दीन राहत काम करती है, आप, आप सिगरेट के ठुकरे ठुकरे करक पिते हैं, और वो भी प्रवु वयाने कराते हैं, तूटे हुए चश्मे के साथ काम चलाते हैं, पिताजी, मैं सब कुछ समझती हूँ, बंबई का घर इतना छोटा नहीं कि आप मा के साथ ना रह सके, लेकिन बड़ा भाई नहीं चाहता, यहां, यहां आपके पास मा रह सक पिते हैं, लेकिन, लेकिन चोटा भाई बूज उठाना नहीं चाहता, मुझे, मुझे मायों पर शर्म आती है, पिताजी, मैं सोचते थी, जब दू आपनी विया करते हैं, तो मौत है उन्हें अलग कर सकते हैं, लेकिन मेरा खायल गलत है, बच्चे भी अपने माबा पर अल बच्चे भी, रो मत है, तो रोएगी ने तो, मुझे तो होगा बच्चे, आज सो पहुंच लेकिन, आज सो पहुंच लेकिन, नहीं यार, कल की रसमे मजा नहीं आया, यही कोई 20,000 जीता, करें, यार कोई आया है, आलकोल लिए आप, आप, आप किसी और का इंतिजर कर देते, नहीं तो, किसी का भी इंजार नहीं था, आये न, बैठे, वाट प्लसन सर्प्राइज, आप क्या लेंगी, थंड़ा या गरम, मजीद बापू, मैं, मैं आपसे कुछ जरूरी बात करने आया हूँ, कहिए न, आप, आप सचमुझ मुझसे शादी करना चाहते हैं, सचमुझ, यह मेरे जिन्दगी की पहली और आखरी ख्वाइश है, आप नहीं जानती, मैं आपको कितना चाहता हूँ, मैं जानती हूँ, आप मुझे कितना चाहते हैं, लेकिन मेरी एक शर्त है, एक शर्त, मुझे तो आपकी सारी शर्ते मनजूर है, आप पता ही तो सही, शादी की बात मेरी माता-पिता मेरे साथ रहेंगे ये भी कोई कहड़े की बात है आपके बाता-पिता मेरे बाता-पिता के सवान है हमें बुजून को कसाय मिल जाएगा ठीक है बस मुझे अपनी माबाप की खुश्च चाहिए और मुझे आपकी अच्छा, मैं चलती हूँ मामी कौन? मैं हूँ प्रभू कौन है? हाँ, मैं हूँ प्रभू तू, तू फिर किसे क्यों आया रहे? तूने कहा था ना कि दर्वारे से अंदर ना आना इसलिए खड़की से आया हूँ तूना, तू पगला है बेल खोल पगला अरे मामी इस अकलवालों के दुनिया में तू मुझे सब पागल ही अच्छा मामी, मैं तेरे लिए ख्यला हूँ मिठाई का डब्बा तुझे बहुत पसंद है ना मेरी पहली पगार का है और मामी, प्रभू को कभी गनत ना समझना रहा हूँ यह देख तीन सा रुपे तीन सा रुपे मैंने चोरी नहीं किया मेरी पगार का है मैंने नौकरी कर लिए एक ड्रेस ठीटे रोखो बेटा यह नहीं पूछूंगी कि वो कैसे है अगर पूछूंगी तो तु मेरा दिल रखने के लिए जूट बोलेगा और अगर सच बोलेगा तो शायद शायद मैं सेहन नहीं कर सकूंगी बस मामी तु जल्दी से ठीक हो जा इन पैसों से दवाई मंगा लेना और मेरे पास कुछ और पैसे जमा हो जाए ना तो मैं आकर तुम्हें यहां से ले जाओंगा मैं चलता हूँ कहीं उन लोगोंने सुन लिया तो फिर से जगरा हो जाएगा तो फिर आएगा ना आओंगा आओंगा जरूर आओंगा अपनी तपेज का खैर रखना बहुत इच्छी पार्टी थी लेकिन तुम लोग क्यों ने आयाते सुदा मैं तुझे बात में फोन करती हूँ तुम्हें में जेब से रुपे निकाले थे क्या आप बात कर रहे हैं अगर मुझे रुपों की जरुथ होती तो आपसे मांग लेती और अगर जेद से निकाले होती तो क्या कहने देती कमाल है जेब में रुपे रखे हुए थे पताने किस ने निकाल लिया कितने थे 2.500 रुपे थे 2.500 रुपे अच्छा हुआ एक तो घर में पहले ही तंगी चल रही है और आप है कि इतने बेपरवा है पताने कहा रहा गुड़ निकी तुमने डाड़ी के रुपे कहीं देखे नहीं ममी लो समझ में नहीं आता घर में कोई और है भी तो नहीं कि कैसे दबस है माजी फीक हो बहू क्या हुआ कुछने माजी देख रही थी कपड़े बहुत मैलो गए धुलने नहीं डाले धुल जाएंगे मैं भी कितने सुस्त हो गई हूँ चदर कितनी महली हो गई है और गिलाव तो देखो कितना महला हो गया डाड़ी डाड़ी मेरे पत्ते लगा दीजी न एक मिनिट बेटा डाड़ी एक मिनिट तो लगेगा उफव सुनिये क्या है पैसे मिल गए क्या क्या कोऊ कहूंगे तो मैं बुरी बनूंगी साफ साफ कहो पहले ना बुजाओ तुम्हारी मा क्या बक्ति हो सुदा मैंने कहा ना मैं कहूंगे तो तुम भी लालोपिले हो जाओगे लेकिन आखों देख़ी मक्षि निगली नहीं आसकते वहा क्या बोलो भी मैंने अपने आखों से देखा है आजी ने तक्के के नीचे छुपाकर रखे है ची-ची देखकर मैं तु शरम से पानी-पानी हो गए तो अबाग क्या समाना आया है भाई तुम जानो और तुम्हारी मां चोरी करे या चकारी करे मैं ठड़ी पराई घर की मैं कौँगी तो कौँगी के मैं भाई जाने कोई किसी पर कैसे विश्वात करे नहीं नहीं सुदा ऐसा नहीं हो सकता मैंने कहा ना मैंने अपने लेड़ी आपके रुपे मिलगे बातरूम में पड़े थे नस्तो तेयार है दाइणमा 다यो कौण निक्की दाइणमा मा बहुत बुरी है ती वैटे मा को बुरा नहीं कहते दाइणमा तमको मालूम है ममी क्या केती है केती है दाइणमाने और दいたいた दाइणमारे विफे ए-तो दी पर ऑगें अकिला वामी मैं सूछ तुम्हारे तक्रे के नीचे रखे हैं ना पर वह चोड़े तोड़े हो गए बात्रूम में धर पड़े थे अब उदू ने देखे लेगे बहु बस यही अकसर बाद की रह गई थी के तुम मुझे त्योरी का इल्जाम लगाओ लोग हमारे नामों की कस्में खाते थी आज तुम्हारे पिता जी सुनेंगे तो क्या कहेंगे कि उनकी पत्नी चोर माँ मैं बेटी से बहु बनी बहु से माँ बनी माँ से सास और यहां आकर नौकरानी बन गई फिर भी मन उप नहीं की मैंने सोचा कि मेरे ही बच्चे हैं अपने बच्चों की सेवा करना हर माबाप का फ़ल मैं बीमारी की हालत में चुटी रही लेकिन लेकिन इसके बदले में मुझे क्या मिला यही ना कि मैं चोर कहला ही नहीं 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 अब मुझे बरदाश नहीं होता अब मुझे बताच नहीं होता मा, मैं तुम्हे इस हलत मनी जाने दूगा मुझे रोकोगे नरेश, तु मेरी लाज देखोगे बहु तलाशी लेनी होती लेलो जाहो तो पुलीस को बुला लो हाँ बहु, बहु मुझे इतनी सो रुपय दे गया था लो लो, इसे भी रख लो मा, फिरो मा, मा अगर मुझे मरना ही है तो मैं किसी सड़क पर जान दे दूगी लेकिन, लेकिन इस घर के छट के निचे मरूँगे भी नहीं नरेश मैं मरूँगे भी नहीं अरे बेटे स्टेशन का रास्ता किस तरफ है? मा जी आप यहां से सिधे चले जाए उसके बाद बाय हाथ की तरफ मोल जाए अच्छ अच्छ लेट बाया लेटता स्टेशन का Dreams लेटता स्टेशन का Cammy कि अज़ा कि अज़ा अ कि अज़ा कि अज़ा है कि अधो है यहां खुली है, कि अधोगी है, लेकिन रहता है, सीमा अगर तुम्हारे माँ को पता चल गया, कि तुम हमारे खादर अजय से नहीं मन्जीत से शादी करने को तयार हो, तो किया सुचेगी उप यहाँ? बोड़े माबाब के खातेर कोई इस तरह अपनी जन्गी बरबाद करता है। पीता जी, अगर बच्चों को पाल बोस कर बढ़ा करना माबाब का फर्ज है, तो बुड़ा परमे माबाब की देख भाल करना बच्छों का फर्ज है। सुना जी, इसकी बाते सुनी तो से, कल की ये नन्नी मुन्नी गुड़िया, आज हम बुड़ों का बोच अपने खंदों पर उठाईगी। और फिर लोगों के घर बेटी पैदा होती है, तो उने दुख होता है, कि हमारे घर बेटा में हुआ है। अगर तुम्हारा खत मुझे वक्त पर लिये मिलता तो, सीमा तुमने अपने आपी फैसला कैसे कर लिया, कि मैं जिम्मेदारी उठाने के काबिल नहीं हूँ, इतना भी यकिन नहीं का मुझ पर, घरीब आदमे के पास और कुछ नहीं सही, लेने के थोड़ा साभी मान ही तो जिम्मेदा है, उसे तुरहने दिया हुता, सच कहता हूं, सीमा, मैं तुम्हारे माता पिता को अपने सार आँखों पर बिटाता हूँ अचे पेटा, मुझे तुम पर भागमान हुआया है, लेकिन पेटा, हमारी कुछ परंपरा है, हम लोग बेटी की घर का पाने भी नहीं पीते हैं पेटाजी, आपका तारा है, तार? पेटी, पड़ो माप की हलोड बहुत खराब है, आपूर blij से अचा क Film Ч fatty corre. अची चाहरया है सेंचल ही सेंचल होड़ो सेंचल हाँ पेटाजी और सिमा खाया बहुए परस ये तारा है था पड़्टी माप्तब हेए माशें दो परमे कंडिशन सेरियस? सर, सलोज बढ़ते जाए है देखिए, अगर गंटे बर के अंदर अंदर पूश्ट ना आया तो, I mean, के सेरियस है को देख सकते हैं? सिर्फ आप और देखिए, मरेश को दिस्टर्ब मत कीजिगा सर देखिए, मरेश अंदर । और आप कर दो कर दो कर दो कर दो बहुत दुख उठाये ना तुम्हेशा मेरे दुख बाते हैं तुम्हेतो हमेशा मेरे दुख बाते हैं तुम्हाला मुझे कैसे दुखी कर सकते हो मैंने अगर मचबूर होकर कुछ दिनों के लिए तुम्हे खुछ सालग कर दिया था तु पेबस था अपनी आणाद के आदो पेबस अरे जिने जिखर का टुकडा कहा मैं अपनी आणाद को बद दुखा तु नहीं दे सकता सरोज लेकिन अब कभी मेरे दिल सुनते लिए दुखा भी नहीं देख लेगी कभी नहीं देख लेगी सुट रही हो ने सरोज अभी तो तुम्हा होने का फर्स पुरा करना है सीमा के हाथ पिले करने है अभी नहीं दुखा लड़का है साथी आया है और अब हम फेर एकठे रहेंगे प्रभू ने मेरे लोकर लगवा दिया बूलोगे नहीं सरोज हम दो एक दूसरे को देख देख के जीते दे तर नहीं सरो देख देख करने को अब्रोल प्रभू अबधा 1 आप देख के देख को देख है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु जएसा थे लुगताया जाकताया? Simo.. Simo.. … … … … … … … अगे है ना? साम, कोई मिस्टर नरेश आई है? पताजी, माँ की तवियत कैसी है? किस की ना? पताजी, डॉक्टर ने सरो से मिलने की जाज़त सिर्फ अपनो को दी दो पताजी, मैं रुको नहीं उसको मौत के मौह में धदेखे अब उसकी जर्ती चिता लेखना है अब तुम्हें तुम्हें शायद इस उनका दुख होगा अब सरोश ठीक है पताजी, हमें मा को दिखतो लेने दीजे जिस मा का चेहरा देख देख कि तुम लोग बोलना सिके शकलें पेचानना सिके अब वो चेहरा मैं तुम लोगों को खवी देखने नहीं दुना क्योंगी नहीं यह मेरा फैसला नहीं हुकम है शिता जी, हमसे भूल हुई हमें माफ कर दीजी तुम लोगों को जनन देकर जो गुनाम मुझसे हुआ है उसके लिए भर्वान भी शायद मुझे माफ नहीं करेगा मैं माफ करने वाला कौन होता हूं तुमार जो यहास, जो और भवान नहीं मुझे या तुमारी माफ को कभी तुमारे कंडे की दिजर पढ़ जाए तुमारे जो जो मामी मों गुलाया अधिर ऑपेटे अरे दराओ पेटे शरूर अरे, तुमारे पहार क्यों खड़े हो बेटे, मेरे पास आओ बेटा बच्चों के तरफ मुँ फेरे क्यों खड़े हो बच्चे बुरे हो सकते हैं लेकिन माबाप नहीं अगर माबाप बुरे हो जाए तो सुरिष्टी खतम हो जाएगी तुम्हें मेरी ततन है लेकिन प्याएग लेकिन लेकिन बच्चे वेकिन लेकिन माबाप प्याएग लेकिन कर दो कर दो तो